जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, हमारे चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें। दोस्तों, इस बार दिवाली पर सात शुभ योग बन रहे हैं, सात शुभ मुहूर्त हैं खरीदारी करने के लिए। साथ ही सत्रह साल बाद दिवाली पर सर्वार्थ सिद्धि योग भी बन रहा है। दोस्तों, ये सात दिन बहुत खास रहने वाले हैं। सात नवंबर से चौदह नवंबर तक का जो समय है वो बहुत ही शुभ रहने वाला है। सात नवंबर पुष्य नक्षत्र से शुरू होकर चौदह नवंबर दिवाली के बीच सात ऐसे शुभ मुहूर्त बन रहे हैं जिनमें प्रॉपर्टी, गाड़ी से लेकर इलेक्ट्रॉनिक सामान या फिर ज्वेलरी तक खरीदना शुभ होगा। तेरह नवंबर को छोड़कर हर दिन खरीदारी के लिए शुभ है। वहीं सत्रह साल बाद दिवाली पर सर्वार्थ सिद्धि योग भी बन रहा है। इसके पहले साल 2003 में ऐसा हुआ था। इस योग के चलते दिवाली पर की गई खरीदारी ज़्यादा फायदेमंद होती है। इसके अलावा सात नवंबर को पुष्य नक्षत्र के साथ चंद्रमा, बृहस्पति और शनि अपनी ही राशि में रहेंगे। इस दिन बुध, शुक्र भी एक दूसरे की राशि में होने से धन योग बना रहे हैं। ग्रहों की ये स्थिति कम खर्च से ज़्यादा फायदा देने वाली रहेगी। तो आइए जानते हैं सात नवंबर से चौदह नवंबर के बीच का जो समय है, इस समय में किस दिन क्या खरीदना शुभ रहेगा। दोस्तों, सात नवंबर शनिवार और पुष्य नक्षत्र का संयोग होने से इस दिन शनि पुष्य योग बन रहा है। साथ ही पूरे दिन रवि योग भी रहेगा। इस दिन हर तरह की खरीदारी की जा सकती है। शनिवार होने से इस दिन प्रॉपर्टी, फर्नीचर, लकड़ी से बना कोई भी सामान, मशीनरी आदि खरीदना शुभ रहेगा। आठ नवंबर इस दिन कुमार योग के साथ रविवार है। अश्लेषा नक्षत्र रहेगा और साथ ही अष्टमी तिथि का संयोग बन रहा है। इस शुभ मुहूर्त में खाने की चीज़ों के साथ ही औषधियों की खरीदारी और नए प्रतिष्ठान की शुरुआत करना विशेष रूप से फलदायी रहेगा। 9 नवंबर को सोमवार का दिन है और मघा नक्षत्र के संयोग में इस दिन औषधियाँ, मिठाइयाँ, मोती, सुगंधित चीज़ें, एक्वेरियम और महिलाओं से जुड़े सामानों की खरीदारी करना शुभ रहेगा। 10 नवंबर को इंद्र योग के साथ मंगलवार का दिन है और फाल्गुनी नक्षत्र रहेगा, पूर्वा फाल्गुनी नक्षत्र है, जिसके संयोग से बहुत ही शुभ योग बन रहा है और इस दिन इलेक्ट्रॉनिक सामान की खरीदारी करना बहुत शुभ रहेगा। प्रॉपर्टी में निवेश और खरीदारी के लिए ये दिन बहुत शुभ माना जा रहा है। 11 नवंबर को उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र होने से वृद्धि देने वाला वर्धमान योग और चंद्र मंगल का दृष्टि संबंध होने से महालक्ष्मी योग बन रहा है। इस मुहूर्त में हर तरह की खरीदारी करना शुभ होता है। साथ ही वैधृति योग किसी भी मशीनरी या औजार खरीदने के लिए, व्हीकल खरीदने के लिए शुभ होता है।
12 नवंबर को धनतेरस का पर्व है। खरीदारी के लिए अबूझ मुहूर्त ये कहा जाता है। इस दिन प्रदोष और हस्त नक्षत्र का योग बनने से वाहन, आभूषण, भूमि भवन और वस्त्र की खरीदारी करना मंगलकारी रहेगा। 14 नवंबर को दीपावली का पर्व है। सूर्योदय के साथ ही सर्वार्थ सिद्धि योग रहेगा, जो कि रात करीब आठ बजे तक रहेगा। लक्ष्मी पूजा के साथ इस दिन हर तरह की खरीदारी के लिए विशेष मुहूर्त होता है। तो दोस्तों, इस बार सात नवंबर से लेकर चौदह नवंबर का जो समय है, ये जो टाइम पीरियड है, ये बहुत ही शुभ है। ग्रहों की स्थिति इस तरह से बनी हुई है कि इस समय में खरीदारी करना आपके लिए बहुत शुभ रहेगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।